जीवन ने आने वाले संघर्षों के लिए जब मनुष्य स्वयम को योग्य नहीं मानता जब उसे अपने ही बल पर विश्वास नहीं रहता तब वो सद्गुणों को त्यार कर दुर्गुणों को अपनाता है वस्तुदा मनुष्य के जीवन में दुर्जंता जन ही तब लेती है जब उसके अंतर में आत्मविश्वास नहीं होता है आत्मविश्वास ही अच्छाई को धारन करता है यह आत्मविश्वास है क्या जब मनुष्य यह मानता है कि जीवन का संघश उसे दूर्बर बनाता है तो उसे अपने उपर विश्वास नहीं रहता वह संघश के पार जाने के बदले संघश से छूटने के उपाय ढूर्णने लगता । किन्तु जब वो ये समझता है कि ये संगर्ष उसे अधिक शक्ति शाली बनाते हैं ठीक जैसे व्यायाम करने से देह की शक्ति बढ़ती तो प्रतेग संगर्ष के साथ उसका उत्साह बढ़ता है अर्थार आत्म विश्वास और कुछ भी नहीं कि मन की स्थिती जीवन को देखने का दृष्टी कोण मात रह और जीवन का दृष्टी कोण तो मनुष्य के अपने वश्व में होता है कि स्वयम विचार